कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे भगतों आज मैं आपको बताऊंगा कि इस्तरी के बाल से यह देख लिजिए इस्तरी का बाल है कि इस्तरी के बाल से आप कैसे उसको हमेशा हमेशा के लिए अपने प्यार में पागल कर सकते हैं चाहे वो कुमारी लड़की हो यह साधी सुधा महिला हो यह कौम उमुराली लड़की हो आप उसको अपने प्यार में एक दम पागल कर सकते हैं सिर्फ एक बार कर दीजिए बस वह हमेशा हमेशा क्लिए आपके प्यार में टरपने लगेगी बेचाइन हो जाएगी हर पलपल आ चाहे गो सबसे आफी के पास में जाएगा तो आएए बतल आते हैं कि कैसे इस्त्री के बाल से आप हमेशा हमेशा के लिए उस इस्त्री को अपने प्यार में पागल कर सकते हैं आप सोचीए कि हम इस्तरी का बाल कहां से लाएंगे जिसको वस्मे करना है उसका बाल कहां से लाएंगे मेरे भगतो जब इस्तरी कंगी करके उस बाल को फेंक देती है उस बाल को आपको नजर रखना है आपको कि वो बाल कब कहां फेंक रही है ठीक है या किसी बच्चे को भी भेज करके उसका बाल मंगवा सकते हैं ठीक है कहीं फेंक दे रही है जैसे कि कंगी करके फेंक दे रही है बाल को आपको क्या करना है उसका बाल सिर्फ पा लेना है थोरी सी मात्रा में पांचे ही बाल हो बस उस पांचे बाल लेना है किसी भी तरह से मंगा ले किसी से भी मंगा ले और उसके बाद में जो टुटका बता दूँगा वह सिकर दीजिए बस आपका काम हो जाएगा मेरे भक्त तो लग्ति आपके प्यार में पागल हो जाएगी बिचैन हो जाएगी आपके बिना एक पल भी नह हो जाती है हर पल पल आपको याद करेगी एकदम बेचैन हो जाएगी तो आए बतलाते हैं कैसे इस तरी के बाल से किसी भी इस तरी को पल भर में अपने प्यार में पागल कर सकते इस टुटका को मंगलवार के दिन और सनिवार के दिन करना है मेरे ध्यान में रखना है मंगल ध्यान चे देखिएगा तभी समझ में आएगा और कोई भी दिखात हो कोई भी समझ सा हो तो अपने चीक कमेंट में जरूर कमेंट किजिए हम आपकी जरूर मदद करेंगे तो आई बतलाते हैं कैसे क्या करना इस तरी का बाल जब आपके पास में आ जाए उसके बाद मैं आप को करना क्या है ध्यान से दिखिएगा मैं आपके सर का जो बाल है आपको पांचे बाल लेना है और इस तरी के बाल के साथ में मिला देना है जो इस तरी का बाल है इसमें आपको क्या करना पांचे बाल आपका भी इसमें मिला देना है पांचे बाल इस तरी का होना चाहिए प भी रख सकते हैं तील का तेल का दिया यह कि अपको जला लेना है इस बाल को क्या करना है निस पे जला लेना है और इसका जो राख बनेंगा इस बाल का जो राख बनेगा इस राह को आपको करना क्या है ध्यान देजी जो राह का में जो काम है इस राह को पर सही समय पर रख दीजिएगा बस आपका काम हो जाएगा मेरे बब्चतों वह इस तरी आपके प्यार में उसी समय अपने लगेए एकदम बेचैन हो जाएगी अपके बिना एक पल बिना पाएगी हर पल पल आपको याद करेगी मेरे भग तो करना क्या है इसका जब राख हो जाएगा जब जला दीजिए इसका राख बन जाएगा इसके राख को लेना है उसके बाद में आपको करना क्या ध्यान दीजिएगा अगले दिन शुरुएदय होने से पहले किसी भी बहते हुए पानी में चाहे हो नदी हुए तलाब हो आपको बहा देना बहाते समय उस इस्तिरी का नाम लेना है जिसको आप अपने वस में करना चाहते हैं जिसका बाल था ठीक है बहुत सारे लोग हमारे पास कमेंट करते हैं गुरुजी मेरे अगल वगल में कहीं पानी की सुविदा नहीं है तलाब नहीं है तो उनको यह बोलूँगा कि नीम का जो प्यांड होता है उसके जड़ के पास जा मिटी को कुन करके उस राह को दबा दे बस आपका काम हो सबस्क्राइब कर लिजी और घंटी घुदावाद जी तक हम जितने भी विडियो बनाएंगे उस सबसे पहले आप ही के पास मिज़ाएगा